मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
Hello everyone, welcome back to our channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। करवा चौथ आने वाला है और आप सारी चीज़ें बहुत अच्छे से सीख रहे हैं। आपको काफ़ी सारी चीज़ें बनाना आती है, आप काफ़ी इंटरेस्ट के साथ मेरे साथ जुड़े हुए हैं, उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू. आपके लिए मैं ले आई हूँ करवा चौथ की डिज़ाइन, जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छी होने वाली है, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है ये वाला चैप्टर। इसमें हम बैक साइड की ब्राइड बनाना सीखेंगे। बैक साइड वाली अगर कोई भी लेडी आपको ड्रॉ कर रही है तो उसमें आपको कैसे करना है, उसके साथ ही हम करवा चौथ के डिज़ाइन को ऐड करेंगे। हो गया ना टू इन वन काम, तो बहुत सारी चीज़ें इसमें हमको समझने को मिल जाएगी ना कि हम बैक साइड में अगर काम करना चाहते हैं, बैक साइड की अगर कोई भी लेडी ड्रॉ करना चाहते हैं तो उसे हम कैसे करेंगे। तो उसके लिए पहले हम बेसिक समझ लेते हैं कि हम उसके बेसिक कैसे क्लियर कर सकते हैं। हम पहले पेंसिल और स्केल से ट्राई कर लेते हैं ताकि कोई भी ऐसी चीज़ होती है तो उसको हम अच्छे से समझ पाए। ये याद रखें हमेशा, अगर आप कोई फिगर डिज़ाइन ड्रॉ करने जा रहे हैं तो उसके लिए सबसे पहले आप सेंटर लाइन लेंगे। अभी हमने सेंटर लाइन ली है जिसके एक साइड पे हम सेंटीमीटर के साथ काम कर रहे हैं। समझ लेते हैं पहले कि कितने सेंटीमीटर पे हमको क्या चीज़ ड्रॉ करनी है। तो हमने ज़ीरो से एक सेंटीमीटर तक एक सर्कल ड्रॉ किया, एक से डेढ़ सेंटीमीटर तक हमने एक और सर्कल ड्रॉ किया, डेढ़ सेंटीमीटर से दो सेंटीमीटर पे हमने शोल्डर के लाइन को लिया, दो से तीन सेंटीमीटर तक। फिर जो अंदर की लाइन है उसे हमने ड्रॉ किया, देन कमर के लाइन को हमने ड्रॉ किया। फिगर लाइन हम शोल्डर से टच करते हुए अंदर की तरफ लेंगे जो कि साढ़े तीन सेंटीमीटर तक होगी। उस लाइन को कंप्लीट करने के बाद हम चार सेंटीमीटर तक कमर के लिए स्ट्रेट लाइन ले लेंगे और उसमें हल्का सा कर्व दे देंगे। साढ़े तीन सेंटीमीटर पे ब्लाउज़ का निशान लगा देंगे और चार सेंटीमीटर पे हम लहंगे के लिए निशान लगा देंगे। साढ़े तीन से चार सेंटीमीटर तक हमको कमर की गेप को रखना है। यहाँ तक निशान लगने के बाद चार से साढ़े नौ सेंटीमीटर तक हम लहंगे की लाइन क्रिएट कर देंगे। इसको आप छोटा बड़ा मार्जिन कर सकते हैं, पर याद रहे हर चीज़ का मैनेजमेंट आपको अच्छे से करना है। ऐसा ना हो कि आपकी ब्राइड के हिसाब से उसकी बॉडी सेट ना हो या फिर उसके हाथ के साइज़ को आप डिफरेंट कर दें। हर चीज़ बहुत अच्छे से दिखनी चाहिए। एक साइड में हम एक हाथ को ऊपर की तरफ उठाया हुआ दिखाएंगे, एक हाथ में छन्नी हमको उसके हाथ में दिखानी है जिसकी वजह से एक शोल्डर ऊपर की तरफ उठा हुआ रहेगा, ऊपर डायरेक्शन पे रहेगा, जैसे अभी मैंने ड्रॉ किया आप देख सकते हैं। और नेक्स्ट आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि इस तरह से आपको फिगर लाइन के यहाँ पे लाइन ड्रॉ नहीं करनी है, घुमाव बिल्कुल भी नहीं लेना है। शोल्डर के यहाँ से उसको अंदर की तरफ थोड़ा सा दबाना है। सेंटर लाइन से जितना उधर साइड आपने रखा है सेंटीमीटर के नाप के साथ, उतना ही इधर साइड रखना है। इस चीज़ का ध्यान रखें। इस तरह से गोलाई नहीं आनी चाहिए फिगर लाइन में। आप शोल्डर से टच करते हुए अंदर की तरफ उसे दबाएंगे। इस चीज़ को अच्छे से समझें। आप देख सकते हैं जो मैंने सेंटर लाइन ली है वहाँ पे उतना ही आप इधर साइड उसके पार्ट को देख सकते हैं और उतना ही उधर साइड पे आप उसके बॉडी पार्ट को देख सकते हैं। इस चीज़ को आपको मैनेज करके चलना है। ये चीज़ अगर आप नहीं कर पाते हैं तो आपका फिगर इतना अच्छा नहीं बन पाएगा, फिगर डिज़ाइन बिल्कुल अच्छा नहीं हो पाएगा। फिगर डिज़ाइन में जो इम्पोर्टेंट होता है वो होती है बॉडी शेप। जैसे कि हमें पता है हम बैक साइड की एक लेडी बना रहे हैं जो कि पूरे बैक साइड पे टर्न होके खड़ी है। हमें, हमने उसे थ्री फोर्थ पे नहीं बैक साइड किया, हमने उसे पूरा बैक दिखाया है, इसलिए सेंटर लाइन पे ही हमें काम करना पड़ेगा। अगर थ्री फोर्थ होती तो शायद हमारा जो फिगर डिज़ाइन है या सेंटर लाइन है वो चेंज होता। बॉडी में हल्के से टर्न की वजह से आपके फिगर डिज़ाइन का पूरा शेप बिगड़ जाता है। ये छोटी-छोटी चीज़ें आपके काम को और अच्छा दिखाने में आपकी हेल्प करती है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। जब आप अगर करवा चौथ की लेडी बना रहे हैं तो उसे चांद की तरफ दिखाना है, उसे आप अगर पूरा बैक साइड पे बनाते हैं तो आपको सेंटर लाइन बिल्कुल बीच में ही लेनी है। आप देख सकते हैं मैंने उसकी सेंटर लाइन अभी भी मैंने कोन से भी जब हमने मैंने बनाया है तो मैंने उसकी सेंटर लाइन को लिया है और उसके साथ ही मैं काम कर रही हूँ। आधा काम मैंने सेंटर लाइन के उध-, राइट साइड किया और उतना ही काम मैंने सेंटर लाइन के लेफ़्ट साइड किया। मैं उसके हाथ को भी बहुत दूर उससे नहीं करूँगी, बिल्कुल थोड़ा सा ही मैंने उसके हाथ को साइड में किया है। एक हाथ में पूजा की थाली और एक हाथ में मैं चन्नी के शेप को ड्रॉ कर रही हूँ। बहुत ही आराम से मैं हर चीज़ को कर रही हूँ, मैंने बिल्कुल जल्दबाजी नहीं की। ये स्टेप आपको बहुत आराम से और स्लोली स्लोली करना है। अगर इस स्टेप में आपने जल्दबाजी की तो शायद ये चीज़ आपकी इतनी सुंदर नहीं बन पाए। फिगर डिज़ाइन जितना इम्पोर्टेंट होता है उतना ही इम्पोर्टेंट फीलिंग वर्क भी होता है। मैं उस चीज़ को भी उठा के दिखाने की कोशिश करूँगी। उसके लिए आप जो मैंने अभी लाइन ली है वो लाइन आप बिल्कुल स्किप नहीं करेंगे। ये क्यों किया मैंने उसका रीज़न मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि आपको पता है मैंने जूड़ा बनाया है ब्राइड के हेयर स्टाइल के लिए, तो उसके लिए मैं ब्राइड के बालों को डार्क ही दिखाऊंगी। डार्क दिखाने के लिए उसके जुड़े के डिज़ाइन में जो मैं वर्क करने वाली हूँ वो भी डार्क करूँगी। तो आप उसके बीच में अगर ये दो लाइन बना देंगे तो आपके बाल और आपके जुड़े में दोनों में डिफरेंस दिखने लग जाएगा। वो दो लाइन से उन दोनों के बीच की गैप मैनेज हो जाएगी। आप देख सकते हैं, आप फाइनल लुक भी इसका अच्छे से देख पाएंगे। तो इसलिए उस दो लाइन को आप बिल्कुल मिस नहीं करेंगे। दो लाइन लेने के बाद उसकी चुन्नी को आप जूड़े पे टच करके उसके दूसरे छोर को उसके हाथ के यहाँ पे टच करेंगे। देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा जूम कर दिया है और अच्छे से आपको ये देखने को मिल जाएगा। स्ट्रोक शेडिंग के साथ मैं इसके डायरेक्शन को दिखा रही हूँ। मैंने बिल्कुल रफली इसे नहीं शेडिंग की है, बिल्कुल शोल्डर शोल्डर के वहाँ से लेके मैं पूरा उसको गोलाई पे दे रही हूँ। तो इस तरह से ही आपको स्ट्रोक शेडिंग भी करनी है। इसको स्ट्रोक शेडिंग बोलते हैं, ये नॉर्मल शेडिंग नहीं है। आप जो शेडिंग करते हैं वो नॉर्मल है। स्ट्रोक शेडिंग एक बार में लंबे लंबे स्ट्रोक लिए जाते हैं और उसके साथ ही उसके शेप को सेट किया जाता है। तो इसको आपको बहुत अच्छे से करना है। स्ट्रोक शेडिंग के साथ आप उसकी चुन्नी को दिखाएंगे। चुन्नी के जो कॉर्नर है उसको मैंने साइड में निकाला है। आप इस तरह से उसे निकाल सकते हैं। आप देख सकते हैं अगर मैं बालों में डार्क करती हूँ तो उसके जुड़े में और बालों में डिफरेंस दिख जाएगा। एंड ऑफ मैं आपको ये चीज़ बताऊंगी। अगर आपको ये डायरेक्ट बनाने में दिक्कत होती है तो आप पहले पेंसिल से बना लें। पेंसिल से सेंटीमीटर के साथ अगर आप बनाते हैं तो आपका हाथ वैसे ही जमेगा जैसा आप फर्स्ट टाइम चलाएंगे। अगर आप उस स्टेप को मिस करते हैं और आप पहली बार ट्राई कर रहे हैं तो हो सकता है आप इतने क्लियरिटी से ये काम नहीं कर पाए। तो जल्दबाजी से आप बिल्कुल कोई भी आर्ट नहीं कर सकते हो। ये आर्ट है, इसे आराम से समझना होता है। डीपली समझने के लिए आपको इसे समय देना होगा। आप इसे जितना समय देंगे ये उतना ही उठ के उतना ही अच्छा आपके हाथ में आएगा। आज हर कोई फिगर बनाना चाहता है, हर कोई चाहता है कि उसे ब्राइडल ऑर्डर्स आए, हर कोई चाहता है उसे स्पेशल डिज़ाइन बनाने का मौका मिले। तो उसके लिए आपको उस चीज़ को समय भी देना होगा। आज अगर आप इस चीज़ की अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं, इसे अच्छे से समझते हैं, तो आप नेक्स्ट करवा चौथ वाले डिज़ाइन को बहुत अच्छे से बना पाएंगे, कस्टमर को बहुत अच्छा काम दे पाएंगे, जिससे आपका नाम भी होगा और आपका काम भी बहुत सुंदर दिखेगा। आपके काम को अच्छा दिखाने के लिए आपको अपने आप को और अच्छा बनाना होगा।
हर काम को धीरे धीरे किया जाता है। स्टॉक शेडिंग का मैंने यूज़ किया, उसके बाद मैं उसके आसपास की बॉर्डर बना रही हूँ। मैंने पहले से बॉर्डर क्रिएट नहीं की, आप मैं जैसे चल रही हूँ आप भी सेम वैसे ही चलेंगे, आप भी आराम से वैसे ही काम करेंगे जैसे मैं कर रही हूँ। मैंने पहले स्ट्रोक शेडिंग दी तो आपको भी वही चीज़ करना है और उसके बाद उसकी लाइन को डार्क करना है। आप देख सकते हैं जिस चीज़ को मैं आपको समझाना चाहती थी वो चीज़ मैं स्टार्ट कर चुकी हूँ। मैं बालों को नीचे के डायरेक्शन पे डार्क कर रही हूँ। डार्क फील करना पड़ेगा क्योंकि बाल है, बाल बिल्कुल भी गेप के साथ आपको नहीं दिखाने हैं, नहीं तो वो चीज़ खाली खाली दिखेगी। बालों को बिल्कुल ब्लैक दिखाना है। और आप देख सकते हैं जो दो लाइन मैंने ली थी उसके बीच में और जुड़े के बीच में आपको एक गेप दिख रहा होगा और ये गेप आपके इसमें भी प्रॉपर दिखना चाहिए। जो दो लाइन मैं ले रही हूँ वो मैंने ब्लाउज़ के लिए ली है और ब्लाउज़ में मैं डार्क फील कर दूँगी। मेरे को पूरी फर्स्ट से लेके लास्ट तक जो फीलिंग करनी है वो लाइट डार्क के शेड के साथ ही करनी है। पूजा की थाली में पूजा के सामान को भी आपको बहुत ही क्लियरली दिखाना है। एक नारियल रखा है, एक दीपक है और एक लोटा रखना है क्योंकि इसमें लोटे का बहुत ज़्यादा महत्व है और उसके साथ ही थाली पूरी हो पाएगी। लाइट डार्क के शेड के साथ मैं ऊपर के डिज़ाइन को तो कंप्लीट कर चुकी हूँ। अब वैसे ही मैं लहंगे के डिज़ाइन को भी कंप्लीट करूँगी। उसके लिए मैं स्ट्रेट लाइन ले रही हूँ जो कि मेरे लहंगे के डिज़ाइन को अगर मैं फील कर रही हूँ डार्क वाला तो उसके बीच में थोड़ा सा गैप दिखे। तो आपको इस चीज़ को फॉलो करना है। अगर आप बहुत बारीक वर्क करना जानते हैं तो इसमें लहंगे के डिज़ाइन में आप बहुत बारीक वर्क डार्क वर्क के साथ आप इसे कर सकते हैं क्योंकि चुन्नी के डिज़ाइन को मैंने लाइट रखा है, इसलिए लहंगे के डिज़ाइन को आपको डार्क ही करना है। लाइट डार्क के शेड के साथ तो डिज़ाइन में जो उठाव आता है उसकी बात ही अलग होती है। तो इस तरह से मैं अब इसको पूरा डार्क फील करने वाली हूँ और यही फीलिंग आपको भी करनी है। अगर आप भी ये डिज़ाइन बनवाना चाहते हैं, आप नहीं बना पाते हैं, आप किसी से लगवाते हैं, तो जल्दी से ये वाला वीडियो आप उन्हें शेयर कर दीजिए जो आपको ये डिज़ाइन लगाने वाले हैं। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आ रहा है तो आप इसे शेयर करने में बिल्कुल देर ना करें। उसे बोलिए कि ये डिज़ाइन जल्दी से सीख ले और ये इस करवा चौथ पे आपको लगा दे। और अगर आप MEHNDI लगाते हैं तो फिर तो इसे आप जल्दी से सीख जाइए। इस तरह से आपको इसे डार्क करना है। जैसा कि मैंने आपको बोला है लाइट डार्क के शेड को दिखाना है, तो अगर आपने ऊपर डार्क कर रखा है तो दो लाइन से आपको उसको कवर करना है और फिर लास्ट एंड बॉर्डर को आपको डार्क कर देना है ताकि वो और सुंदर दिखने लग जाए और बॉर्डर भी आपको एंड में डार्क ही मिले।
फिगर डिज़ाइन बनाने में समय तो लगता है, तो समय का बिल्कुल भी आप ध्यान ना दें कि समय कितना हो गया है। आप सिर्फ उसे अच्छे से बनाएं। एक बार आपके हाथ में वो चीज़ जम जाएगी तो आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी कि आपको कितना टाइम लग रहा है, आपको ये चीज़ देखना ही नहीं पड़ेगा और वो चीज़ बहुत जल्दी बनने लग जाएगी। तो आपको उस चीज़ को नहीं देखना है कि आप कितने समय में उसे बना रहे हैं, आपको वो चीज़ देखना है कि आप उसे कितना अच्छा बना रहे हैं। एक अच्छा बनाना आपके काम को और आगे बढ़ा सकता है, ना कि समय कितना लग रहा है ये चीज़ देख के आप आगे बढ़ सकते हो। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिए। आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको समय धीरे-धीरे कम लगने लग जाएगा। मैंने चन्नी के डिज़ाइन को कंप्लीट किया है। चन्नी के डिज़ाइन में आप जो चेक्स वर्क करेंगे वो बहुत ही लाइट हाथों से आपको करना है, आपको थिक लाइनिंग वर्क नहीं करना है चन्नी के अंदर। और आखिरी में आपको उसकी बॉर्डर को डार्क कर देना है। चांद की डिज़ाइन के बिना ये डिज़ाइन तो बिल्कुल अधूरा है। अब एक लेडी खड़ी है, चन्नी है, तो वो देख किसको रही है ये भी तो होना चाहिए ना। तो एक बहुत ही सुंदर सा आपको चांद का शेप ड्रॉ करना है। बादलों के लिए आपको कर्व के डिज़ाइन के साथ आपको बादलों के अंदर आपको शेडिंग कर देना है। बहुत लाइट हाथों से शेडिंग होगी और सर्कुलर मोशन में आपको ये शेडिंग करनी है। एक जैसी शेडिंग हो इस चीज़ का ध्यान रखें और शेडिंग बहुत सुंदर दिखनी चाहिए। हर एक छोटी-छोटी चीज़ आपके काम को बहुत अच्छा दिखा सकती है। करवा चौथ की फिगर डिज़ाइन कंप्लीट होने के बाद साइड में आप कोई भी वर्क कर सकते हैं, आप कुछ भी डिज़ाइन अच्छे से यहाँ पे सेट कर सकते हैं। आप यहाँ पे ज़रूरी नहीं है जैसा मैं बना रही हूँ आपको वैसा ही करना है। अगर आप वैसा ही करना चाहते हैं तो इस डिज़ाइन को आप देख के बहुत अच्छे से समझ पाएंगे कि मैं इस चीज़ को कैसे कर रही हूँ। अगर आप यहाँ पे बैक साइड की कोई भी लेडी एक और बनाना चाहते हैं तो आप इसके पास में एक और लेडी बना सकते हैं जो कि चांद को देख रही होगी, और उसमें थोड़ा सा बहुत चेंजेस आपको करना रहेगा जो कि शोल्डर्स और इसका रहेगा, और वो आप इजीली कर पाएंगे अगर आप उस चीज़ को आप अपने माइंड में फिक्स करें कि वो अगर ऐसा होता तो वो कैसा दिखता। एक दो लेडी अगर साथ में खड़ी है तो अगर उसे पास में खड़ा करा जाए तो वो किस पोजीशन में आपको खड़ी हुई दिखेगी। तो इस चीज़ को आप माइंड में क्लिक करो और उसके बाद उस चीज़ को आप इजीली बना पाएंगे। अच्छा, आप अब आप ये सोच रहे होंगे कि अगर आप ये कर पाते तो क्या आप मेरी वीडियो देख रहे होते। मैं इसलिए आपको ये चीज़ नहीं बता रही हूँ। मैं हर चीज़ आपको धीरे-धीरे समझाऊंगी, सिखाऊंगी, पर थोड़ा-थोड़ा आपको भी तो करना होगा ना। थोड़ा मैं चल रही हूँ, थोड़ा सा आप चलेंगे तो मुझे भी हेल्प होगी आपको कुछ अच्छा सिखाने में।
और आपको भी अच्छा लगेगा कि आपने खुद से कुछ नया डिज़ाइन क्रिएट किया है। तो थोड़ा सा ट्राई तो बनता है। अगर आप एक लेडी पूरी बना रहे हैं तो दूसरी लेडी को आप पास में धीरप से कैसे खड़ा कर सकते हैं, लाइट डार्क के शेड के साथ आपको उसमें वर्क करना है और यकीनन वो चीज़ बहुत अच्छी होगी अगर आप माइंड में इस चीज़ को क्लिक करते हैं तो। इसमें होता क्या है, अगर आप कोई भी डिज़ाइन क्रिएट करते हैं तो आपको उसकी पिक्चर माइंड में क्लिक होनी चाहिए कि वो दिखता कैसा है। अगर आप एक शेर के डिज़ाइन को ड्रॉ कर रहे हैं तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि शेर दिखता कैसा है। जब आप उसे ड्रॉ करने जाएंगे और आपको ये चीज़ पता ही नहीं होगी कि शेर एक्चुअल में दिखता कैसा है, तो आप शेर की जगह डॉगी बना देंगे, कुत्ते को बना देंगे, क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि वो दिखता कैसा है। उसमें अगर बालों में कमी आपने रख दी, आपने कहीं कम बाल बना दिए उसके, तो वो बिल्कुल कुत्ते जैसा लगने लग जाएगा। तो इस चीज़ के लिए मैं आपको ये चीज़ समझाना चाहती हूँ, इस इसका उदाहरण देके मैं आपको ये चीज़ समझाना चाहती हूँ कि ये चीज़ बिल्कुल आपको पता होना चाहिए कि आप जो चीज़ बना रहे हैं वो एक्चुअल में कैसी दिखती है। उसके बाद आप उस आर्ट को करने जाएंगे। बहुत लंबा खींच लिया मैंने इस चीज़ को समझाने में। I know मैं इसको बहुत शॉर्टकट में आपको बता सकती थी, पर अगर मैं आपको ऐसे नहीं बताती तो शायद आप इस चीज़ को याद नहीं रखते कि आपको ये चीज़ करनी क्यों है। कोशिश करने में कुछ नहीं जाता, एक बार आप ट्राई कर सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखिए, अगर आप ऐसा कुछ ट्राई करते हैं तो उसका एक छोटा सा इमेज आपके सामने खोल के रखें। कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं, कुछ नया ड्रॉ करना चाहते हैं और कुछ अच्छा सीखना चाहते हैं तो पिंटरेस्ट नाम के एक ऐप से आप अच्छी अच्छी डिज़ाइंस निकाल सकते हैं। पिंटरेस्ट एक ऐप है जो कि आपको प्ले स्टोर पे इजीली मिल जाएगा। रेड और वाइट कलर का ये आपको लोगों के साथ मिलेगा, जो कि बहुत अच्छा ऐप है। उसमें काफ़ी सारी चीज़ें आपको नई देखने को मिल जाएगी। करवा चौथ की नई डिज़ाइन ढूंढने के लिए आप पिंटरेस्ट ऐप का यूज़ कर सकते हैं। और बाकी अगर आप उस ऐप के अलावा कहीं देखना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे आपको काफ़ी सारी करवा चौथ की डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी। इसके साथ ही मेरा करवा चौथ का डिज़ाइन ये कंप्लीट हो गया है। मैंने बहुत अच्छे से करवा चौथ भी लिखा है। अगर आप भी ऐसे लिखना चाहते हैं तो अच्छे से इसकी प्रैक्टिस कर लें। मैंने यहाँ पे छन्नी को बड़ी साइज़ पे भी बनाया है, जिस साइज़ पे मैंने अभी अब बनाया है और जैसे मैंने इसमें फिलिंग की है सेम ऐसे ही आपको छोटी छन्नी में भी आपको फिलिंग करनी है। डिज़ाइन ऑलमोस्ट डन है। कुछ भी डिज़ाइन आप फिंगर पे इस पे बना सकते हैं। मैंने छोटे छोटे दीपक के डिज़ाइन फिंगर की लाइन पे बनाए हैं, आप ऐसे भी उसमें बना सकते हैं। ऐसे ही और नए नए डिज़ाइन सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।